मुंची जी, वो देखी डैडी का प्लेन, डैडी आ गए, डैडी आ गए मुंची जी, मुंची जी, और तो सब ठीक है न, जी बिलकुल ठीक है, मगर राय साहब, मैं विक्की के बारे में आप से कुछ बात के बात कर लीजेगा, दरसल बात ये है के मिस्टर रिचर्ड को अपने नए स्टील प्लान पर ले जा रहा हूँ, हाँ देखा मुंची जी, आज भी डैडी ने हमें प्यानी किया बेटे, तुमारे डैडी को काम से फूर्सत ही गाँ मैं जो हूँ तुम ब्यार करने वाला यह हम क्या सुन रहे हैं मुंची जी, विक्की ने शराब पीना शुरू कर दी है उसे तो हमने आपके हवाले किया था और आपने उसे शराबी बना दिया और नन्ना बेचारा विक्की आपने बाप के प्यार को तरस्ता रहा आपके पास तो इतना भी वक्त नहीं था कि आपनी मर्दी हुई मीवी को आगर देखते भी वो रात मुझे आज भी याद है जब आप डॉक्टर पर डॉक्टर भेज रहे थे मुझे जी, पांच मिनिट के लिए डॉक्टर साब को बाहर जाने के लिए कही है डॉक्टर साब, बाहर जाए जाए मेरी जिंदेगी का दिया तो पूछ रहा है मुझे जी मैं विक्की को अपकी गोद में डालती हूँ इसे, इसे मा के तरफ पालना क्योंकि मैं जानते हूँ इसके बाप के होते हुए भी इसे बाप का प्यार नहीं मिल सकता जो इंसान, मरती हुए पत्नी को देखने नहीं आ सकता वो अपनी अवलाग को क्या देखेगा में, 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 विक्की को अपकी, अपकी आपकी जů busy अपकी में अपकी झाल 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 जा सकते मुंची जी हम आपके बेना नहीं रह सकते हैं तो जा सकते हैं इस मुंची को भूल जा तेरा खून का रिष्ता रायसाब से है यही तेरे सब कुछ है गरे मुंची ती घर कर नहों कर आपके नहों करूं मैं नहीं रह सकता है रो मत रो मत मैं नहीं जाओगा मुंशी जी जो हुआ सो हुआ कल से विकी स्कूल नहीं जाएगा इसकी पढ़ाई का बंदोबस्त खर पर ही करतीजिए क्या बाता सकता है ना साब बड़े परेशान दिखाई दे रहे हैं बात ही कुछ ऐसी है राय साब ने बस्ती खाली करवानी के लिए का था और सारी बस्ती पर बुल्डोजर फिरवा दिया मगर एक बेवा औरत अपना जोबड़ा छोड़के जाने के लिए तयार नहीं है वो कहती है कि मैं डूली में बैटकर यह आई थी अब मेरी अर्थी यहां से निकलेगी तो फिर इसमें हम क्या कर सकते हैं आप उचे कुछ पैसा देकर जोबड़ा खाली करा लिजे झाली कर फिर उचे नहीं है पर शावाज एक उस्ताद के लिए इससे बड़तों खुशी की बात और क्या हो सकती है कि जिसी स्टूड़न पर वो महनत करे वो बड़ा होकर बाहिसत इंसान बने आज तो मैं देखकर मुझे ऐसा लगता है मेरी आशाओं मेरी तमनावने वर्दी पहन रखी है सर, खुदा रुसूल के बाद अगर मैं किसी और की इज़त करता हूँ तो वो आपकी मगर एक सवाल जो आप हमेशा से टालते चले आ रहे हैं आज उसका जवाब दीजिए कि वो कौन नेक इनसान है जिसने एक कमजोर पौदे को अपनी महरबानियों से सीच कर इस मनसल तक पहुंचा दिया देखो बेटा मेरी जबान किसी वचन की जंजीर से बली हुई है जो वादा जो वचन मैंने जिंदगी भर नहीं तोड़ा उसे तोड़कर क्यों गुनकार बनाते हो और देखो बेटे दुनिया बहुत छोटी है हो सकता है किसी रोज किसी चौराए पर किसी मोड पर उस नेक इस नेक इनसान से तुम्हारी मुलाकात हो जाए तोड़कर का शराबिक बाद नोटे चापता रहता है और बेटा फड़के नापता रहता है पर लवन्डा दिल का हीरा है हीरा हाहाह थाश और भार फड़के नाखता है कि यह बेरो बाज किसने कहा रहा है मैंने नहीं कहा रहा है कि श्राबी के अवास किसने लगा रहा है कि हैं नोट मी सार हमारे मुझे टिवा नहीं है कि मैंने का बोला मिक्की बाबू पानी पी सकती है यह अप्र नहीं पी सकते अरे बाई शराबी को शराबी नहीं तो क्या पुझारी कहोगे हरे यह और यह तो शेर हो गया मैं शराबी को शराबी नहीं तो क्या पुजारी कहोगे, गेहों को गेहों नहीं तो क्या जुआरी कहोगे, गेहों को गेहों नहीं तो क्या जुआरी कहोगे, गेहों क्याराचा, गेहों क्याराचा, गेहाचा, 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 ग में तूप किताब से जलते हो रात को पास्कल की शराब से जलते हो लो एक और शेड़ हो गया भई अरे तुम लोग हम से मिलते रहा करो क्या मूझ से धरादर शेर टपग रहा है यह मुझिशी जी भी आज ने जाने कहां चले गए वरना हम भी उन्हें पताते कि वजन में शेर कैसे कहा जाता है तुम लों को आज अंग्रेज ही भलाता है यह माना कि अंग्रेज दुनिया को बेवकुफ बनाता है मगर यारों खता माफ शाब स्वेज बनाता नंग्रेज है कि तुम खता है कि । स Len कि अच्छानुन की वर्दी से अपना न बैर कि मैं इंस्पेक्टर तुमारी हमारी मुलाकात हमेशा इसी मोड पे ही क्यों होती है विकी बाबू पता नहीं क्यों मैं जब भी यहां से गुजरता हूं तो मेरे कदम खुद बखुद यहां रुक जाते हैं ऐसा लगता है जैसे यहां किसी नेक इनसान का साया है जो मुझे रुकने पर मजबूर कर देता है और फेर अक्सर आप मिल जाते हैं अब आपका और मेरा क्या रिष्टा है यह तो खुदा जाते हैं खराब बताईए आप इतनी रात गए और इन मवालियों के साथ मवाली नहीं भाई यह तो हमारे साती है साती हाँ हाँ जो सात ने वो साती हुए ना एक बात पूछूं भी की बाबू आपका इतना बड़ा किले जैसा आलिशान माकान और आप यहां इन लोगों के साथ इस तरह इसलिए तो हम इस तरह हैं इंस्पेक्टर क्योंकि किले में जंग लड़ी जाती है राह नहीं जाती है आपके बच्चे को बचाने के लिए उपरेशन करना पड़ेगा और उसके लिए पैसो की जूरूत पड़ेगी अगर आपके पास पैसे नहीं है तो मैं मजबूर हूं मैं कुछ नहीं कर सकता नहीं ड्रफॉप ऐसामत कीजी ड्रफॉप खुदा के वास्ते हम पर रह्म कीजी हमारे बच्चे को बचा लीजिए अगर इसे कुछ हो गया ना तो मैं इस इस ऐस्स्पटाल को आग लगा दूगा तो गा सारे ड्वक्टरों को खितम कर दूगा तो पैसे के पुजारी पैस कर दिया है कि अरे पैसे कि पुछारी कि कर दो стрcción कर दो कर दो कर दो प्रची आपी अए पुरिय्ड देर भी निये देव तो आप मुंसी जी अस सुबह ईतनी जल्दी क्यों हजाती है मुठा ढई नौ मरकं जैंक बनाक कोंटर्ट हमें मिल गया है ओ ठेंक यू क्यों असिस करोड का विला देंग इन करोडिये का कर गज़ा अभी आधा क्या है विक्लिया क्या सर मैंने मुंशी जी को नी के कमरे की तरफ जाते हुँ हू Willow मैं दस मिनिट में पहुंच रहा हूँ, अभी आया मारकन सिंग तुमसे कितनी बार कहा है कि बोतले जब खाले हो जाती हैं तो उन्हें पूंकते ना बुद मॉर्निंग विकी बुद मॉर्निंग ड़री विकी शायद तुम्हें मालूम नहीं कि खाली बोतलों की भी कुछ कीमत होती है और हाँ, जारा तारीक को बिजनिस की बड़ी इंपॉर्टन मीटिंग है, वक्त पर पहुंच जाना देखा मॉन्शी जी, बिजनिसमान हो तो डैडी जैसे हैं इन्हें खाली बोतल की कीमत का तो एसास है, लेकर उनके बेटे की जिन्दगी जो खाली बोतल से भी बत्तर है, उसका कोई एसास नहीं 24 खंटे बिसनिस, बिसनिस और बिसनिस बेड़े विकी बस बेड़े जरूर क्यों ने, क्यों ने, अर्श किया है कि जिगर का दर्द उपर से कहीं मालूम होता है जिगर का दर्द, जिगर का दर्द उपर से कहीं मालूम होता है आदोब वावा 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 नहीं आ ठेरो या दोरा शेर ओप्याने तुम्सों गाड़ी लेकरके उपर ही चड़े आरो हाँ हाँ हां तो हम और शेरी भूल गए क्या कहते हम जिगर का दहर मैं हाँ हाँ जिगर झाल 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 बस यही तो बात है मुशी जी ये कमबख्त वजन कहां से लाएं देखिए रदीफ पकड़ते हैं तो काफिया तंग पड़ जाता है काफिये को ठील देते हैं तो वजन गिर पड़ता है ये वजन मिलता कहां है दिल की दुकान पर दिल की दुकान पर वो कहां है इसके बादार में मुखबत के शेहर में और प्रेम की दुनिया में मुणशी जी आपकी जितनी बाते हैं वो हमारे सर के उपर से जा रहे हैं जरा लेवल में बात कीजिए हाँ आप कहना क्या चाहते हैं जोगो बेड़ा दुनिया के हर बड़े आदमी के पीठे औरत का हाथ रहा है शाह जहां के शौरत में मुम्तास का हाथ था जहांगीर के इंसाफ में नूर जहां का इस शामिल था अगर तुम अपनी शायरी में बदन पैदा करना चाहते हो तो तुम्हारी जिन्दगी में किसी सुंदरी का होना बहुत जरूर लानत, लानत है मुनशी जी कहा ओरत और कहा हम, हमें क्या लेना देना ओरत जाद से ओ, वैसे भी मुनशी जी हमारे बच्पन से लेकर जवानी तक और आपकी जवानी से लेकर बुड़ापे तक हमने तो आपकी जिन्दगी में कभी किसी ओरत का साय नहीं देखा कि आपकी शायरी में इतना वजन कहां से आगया कहीं सद नहीं है कि हमें सुलाने के बाद आप जी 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 आपकी तारीफ सरका मुझे नटवर्शा कहते है झाल झाल कि जी जी चलमे हीं नियां你是 किपनी कि फो सकते हैं ताजता है् सुनियर इसी इसी यह क्या मज़ाख है विके सहाब? मज़ाख? कैसा मज़ाख? हम दो यहां चुपचाब बैठे हुए हैं, हमारे आसपास भी कोई नहीं हैं, फिर हम मज़ाख किससे करें? वही तो मैं पूच रही हूँ, कि पबलिक का हैं, यह हौल खाली क्यों है? वही तो बड़ी गहराई वाली बात कह डाली आपने, इतनी गहराई में तो हम कभी गए नहीं थे, उबर ही उपर तैर के निकलते रहें. जो बात के गहराई को नहीं समझता, वह किसी कलाकर के कला को क्या समझेगा? अगर आपको यही सब कुछ खंडा था, तो किसी तवाइफ के कोठे पर चले जाती? यहाने के क्या जूरे थी? तवाइफ? कोठा? मतलब हम आपको कोठे पर जाने वाले लगते हैं. मीरा जी, हम तो यहाँ आपकी होसला अवजाई करने आये थे, आपने तो हमें जलील करके रख दिया. देवी जी, कोठा क्या होता है, तवाइफ किसे कहते हैं, यह ना हम जानते हैं और ना हम जानना चाहते हैं. अभी आपने हमसे का कि जो इंसान कलाकार की कला को ना समझे वो इंसान नहीं होता तो इस पर हम कहना चाहेंगे कि जो कलाकार इंसान को ना समझे वो भी इंसान नहीं होता पर हमने आपका दिल दुखाए इसके लिए हम आपसे माफी चाहते हैं साथ हिंद् ADAM निव्हें ड्री 2 मुण्षिच इन्हों क्या है रिखिर को केथि हैं कभी आने को मैंена को कर जब आप सुनाना हैं मिना जी तो हम तो हमेशा खवाबों की दुनिया में जीए है अगर आप कभी कोई खवाब हो तो सुना दीजिए पर इन आदों का कमाल देखी इन से आपको हजार ताल्यों की गुंजन सुनाए दे तो हमारा नाम भी विकी नहीं झाल झाल आज तक मैं इलाखों आदमियों के सामने शोकी लेकिन ऐसी दाद ना किसी ने दी और नहीं शायद कोई दे सकेगा आप आप हसी क्यों हसी आज कल के दौर में हसी की फसल लुगती का आए मिनाजी या तो दिवाना हसे या तू जिसे तौफीक थे वरना इस दुनिया में आकर मुस्कुराता कौन है अरे वाँ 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 भरकुरदार वाँ हमारी बात तस दिख लीना आगया ना शेर में वदन बात को जितना बढ़ा होगे वदन और वड़ता जाएगा आपकी तारीफ इनकी तारीफ क्या करें मीना जी यह तो सरसपाओं तक तारीफ ही तारीफ है कहने को तो मुन्शी जी हैं लेकिन यूं समझ दीजे कि हमारे मां हमारे बाप हमारे बुजर्ग हमारे उस्ताद हमारे सब कुछ यह है विक्यबाबू आपने हमारे शो में आके चांद ही चांद लगा दिये हैं हाथ खोलो यार ऐसा लगता इलेक्शन में वोट मांगने के लिए खड़े वह हैं सुनो साब हम आपके बहुत मश्कूर हैं मम्नून हैं ऐसान मन्ध हैं कि आज आपने हमें आप बुलाकर हमारे दुनिया बदल डाले दुनिया बदल डाले वह कैसे वह ऐसे की हम आपको क्यों बताना क्यों मिन जी बदा देना हाँ तो नट्वर जी कल आप हमारे घर आ जाईगा एक जरूरी काम है आपसे जी बात अच्छा आपसे जी मारे आपसे साव मारे जी कमारे जाम सी सानव के जाए जोज है झाल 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 आईए बैठी बैठी ना आखें मूंद कर बैठे हो तसवर में किसी के ऐसे में कोई चम से आ जाए तो क्या हो आपने तो यहां आके हमें चौका दिया और आपने इतना किमती तौफ़ा देकर मुझे चौका दिया पसंदा आपको जी बहुत सुंदर है पर मुझे से आपकी यह कीमती आमानत संभाली नहीं चाएगे हमारे तोफ़े को आमानत का नाम देकर उसे गाली मत दिजिए तोफ़ा देने वाले की नियत देखी जाती है तोफ़े की कीमत नहीं देखी जाती है आपकी नियत के में बहुत कदर करती हो लेकिन मेरी गरीबे के कंदे यह बोज नहीं उठा सकेगे आपको अपने कदरदान के दिल का बोज हलका करने के लिए यह बोज तो उठाने ही पड़ेगा एक छोटी सी आर्जू है अगर पूरी हो जाए तो बड़ी मेरबानी होगी जी तेरा तारिक वैसे तो बड़ा मनूस दिन होता है लेकिन उस मनूस दिन को हमें इस दुनिया में उतारे गए अब उतारे कहते या फेंके कहते यह तो हम नहीं जानते लेकिन तेरा तारिक को हमारा जन्म दिन है और उस दिन अगर आप तो हमारे इस नाचीज तोफे का लिबास पहन करा जाएंगी तो वो मेरे जन्म दिन का सबसे क्लिवती तोफा होगा जी लेकिन लेकिन की कोई बुनजाइश नहीं है बस यूँ समझ लीजे कि आप कलाकार हैं और हम कदरदान हैं बोले आएंगी न जी मैं वादा तो नहीं करती है कोशिस जरूर करोंगी कोशिश जरूर कीजिए आप क्योंकि वादे अकसर टूर जाते हैं कोशिशें काम्याब हो जाती है इसलिए तेरा तारिक को मैं आपकी उस कोशिश का इंतजा रख करूंगा मागन सिंग यह सर मीनो जी को छोड़के आप जी आप भी इतना समझ लें मुझको समझाने के बाद आदमी मजबूर हो जाता है दिल आने के बाद क्या ख्याल है आपका मुझकी जी वो आएगी जरूर आएगी मीना जी इस वक्त विकी बाबू के मन की लगां आपके हाथों में आ गई है और अब आप इस दौलत के घोड़े को जिस मैदान में चाहें तोड़ा सकती हैं आप कहना कह चाहते हैं मीना जी आपके एक एक इशारे पर विकी बाबू का रुख इस देश से विदेश की तरह मुड़ सकता है फिर हम सारी दुनिया का टूर करेंगे हर देश में आपका प्रोग्राम होगा हम लागों रुपए कमाएंगे मीना जी मैं आपको तंखवा के साथ मुनाबे में भी हिस्सा दूगा मिस्टर नत्रशा मैं नहीं जानती थी कि आप मुझसे कभी ऐसे घटिया और बेहुदा बाते कर सकते हैं मैं एक कलाकार हूँ मकार नहीं मैं आपके फायदे के लिए विक्की बाबू को कभी धोका नहीं दे सकती अफ मीना जी मैं तो आपी के फायदे की सोच रहा था देखेंगा विदेश में कितने बड़- Dokay जो जनम के यंदो को आखोड की रोशनी देकर उन्हें दुनिया दिखा दे, ममीना जी मैं तो आपके बाबा की यंदो की रोशनी के बारे मंने सोच रहा था कि मैं धोगे की दॉले से अपनी यह सब लोग अभी तक गए नहीं ओवर टाइम कर रहे हैं क्या नई सरकार वह बात यह है अपने वीकी बाबो आने वाले हैं तो उनसे इंसात को क्या लेना सर उनको देख वह बहुत दिन हो गए न वह हमसे बहुत प्यार करते हैं उनसे मिले वगर हम कैसे जा सकते हैं ठीक है लेकिन तुम लोग उनसे बाद में मिल लेना वो जैसे ही आएं उन्हें अंदर भी देना वोड के तमाम डिरेक्टर्स उनका इंजार कर रहे हैं ओके सर नमस्ते छोटे मालिक नहीं ऐसे नहीं बोलते बड़ा मालिक नराज हो जाएगा विकी बाबो बड़े मालिक ने आपक लिए मडमें अथा नहीं हमें बूला है आपको कहां से मिल गए बड़े मालिक हम तो उन्हें भरसों से यह हमें तो कभी दिखाए नहीं दियो क्या बात करते हैं आप रोस थाप इनसे मिलते हैं अभी बाहर आये थे बॉर्ड की मीटिंग बुलाये आपको ओूो ओ बड़े म मालक हम उपर वाले बड़े मालक की सोच रहे था हैं नतुलाल जी कहीं दिखाई नहीं दे रहे रहे हैं सरकार जी हमने आप से कितनी बार कहा है कि जब भी हम यहाँ आए अगल बगल नहीं हमारे सामने रहा कीजिए ताकि हम आपकी मूचें देख सकें भाई वह जवाब नहीं आपकी मुच्वों का हो। तो ना तुलाल जी जैसी हो वर्ना ना हो। ये तो आपका बड़ पन मे हो क्या काम है सरकार अगले मैंने मेरी बेटी की शादी है वा यह तो बड़ी खुशी का मौका है हम अपनी बैन की शादी में जरूर आएंगे और तमाम जंता के सामने खड़े हो करके कहेंगे कि मुच्छे हो तो नतुलाल जी जैसी हो वरना नहीं नतुलाल जी आपकी तीन ब जाज बेटिया है पढ़ाया लिखाया मगर कोई फाइदा नहीं जो भी शादी की बात करने आता है पचीस-30,000 जहज के लिए मांगता है अब बड़ी लड़की की शादी के लिए मैंने 25,000 रुपया बड़ी मुश्की से जमा किया है बड़ी लड़की वह बाकी की चार्ज जो हमारी बेहन है उनका क्या होगा वही होगा जो तकदीर में लिखा होगा मुश्य जी यह तो मिस्रा हो गया जरा शेर पूरा कीजिए तो दरबदर सर पटकने से भला क्या होगा वही होगा जो तकदीर में लिखा होगा क्या बात है क्या शेर कहा है आपने बड़ा वजन है शेर में और लगे हाथ हमें नत्तुलाल जी का भी वजन कम कर देना चाहिए सकसेना साब जा सुनिये जी हमारे अकाउंट में से नत्तुलाल जी को धाई लाख रुपय देदेजिए धाई लाख रुपया हाँ सकसेना साथ 50,000 के हिसाब से हमारी पांच बेहनों का धाई लाख बनता है जाएए चेक बुक लेके आईए हम अभी साइन किये देते हैं कल का क्या भरोसा हम रहें ना रहें में जरकार ऐची बात मत कहिए मेरे सारे खांदान की उमरा आपको लगते हुआए उठीए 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 नत्फुलाल जी हम नहीं करेंगे ऐसी बादे लेकिन नत्फुलाल जी मुच्छे हो तो नत्फुलाल जी जैसी हो और ना ना हो है क्यों से लोगत ठीक हमने झाल hypocrisาย में झाल जी जैसी बादे जोगत जी जैसे क्यादी आत् sigui। और सिल्ट झाल झाल तो हद हो गई, बुलाई ना विक्की साब को अरे बैब बगारिया सेट, अब तो हमें विक्की बाबू के कुछ नाजों अंदास को बरदाश करना ही पड़ेगा क्यूंकि कपूर साब शराब की फैक्टरी लगा रहे हैं उसमें विक्की बाबू हिस्सेदार भी है और सबसे बड़े खरीदार भी है जितनी भी शराब फैक्टरी में बनेगी उसमें से आदी से ज़्यादा विक्की बाबू ही पी जाया करेंगे हाँ पी जाओंगा आदी से ज़्यादा शराब तो मैं ही पी जाओंगा तुकि मैं शराब ही हूं और वो शराब पीता हूं जो आप जैसे हिजददार लोगों की फैक्टरी में बनती है लेकिन मेरे शराब पीने से आप लोगों को इतराज क्यों है आज इस बोर्ट की मीटिंग में आप लोग क्या करने आए हैं शराब की नई फैक्टरी लगवाने आए ना जहां लाखों शराब की बॉतलें बनेंगे तादारों शराबी और पैदा होंगे इसका एसास है आपको औरे मेरे बाप के चिम्चों मैं तो शराब पीता हूं लेकन तुम लोग क्या पीते हों इनसान का खूल विकी मुझे शराब पीकर डगमगाता हुआ देखकर आप लोगों को हसी आरी लेकिन अपना गिरेबान चीर कर तुम लोगों ने कभी अपने इमान पे नजर ड़ली वहत एक धुच शराबी से भी ज्यादा डगमगाता हुआ पीकी विल यू किप कॉइट नव पूट इस यह मीटिंग के हमें बेज़त करने के लिए बुलाई गया है आपकी बेज़ती कौन कर सकता नाडा साब बेज़ती तो उसकी हो सकती है जिसके पास इज़त हो अब तो हद हो चुकी कपूर साब अब हम और नहीं सुन सकते कपूर साब आप अपने इस प्रजेक्ट के लिए ऐसे आजमी चुन लीजिएगा जो आपके बेटे की गालिया सुने के लिए तैयार हो इ अगर अब इक असर बाकी है तो मुझे गालियें दे कर अपने दिल की आग बुझा लो ये लोग जो अभी अभी सब उठकर गए हैं कभी किसी की जुरत नहीं थी कि मेरे सामने सर उठा कर बात कर सके और आज तुम्हारी वज़े से ये लोग मीटिंग बर खास करके चले मुझे नहीं मालूम था कि आप इतने गुलामी पसंद इनसान हैं आपको तो गुलाम चाहिए जो मशीन की तरह बटन दबाए तो चल पड़े और बटन अफ करे तो रुख जाए आज की दुनिया में अगर जिन्दा रहना है तो दुनिया के बटन अपने हाथ में रखने पड़ते हैं वरना ये दुनिया जिन्दा नहीं रहने देगी हाँ डड़ी लेकिन आप एक बात भूल रहे हैं कि आप जैसे तवाम बटन वालों की उपर भी एक बैटा हुआ है जिसके हाथ में में स्विच है जिन्दगी तकदीर ये सब असली करन तो वहीं से आता है उसने अगर किसी दिन में स्विच आफ करता है झाल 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 मैंने कितनी दफ़ा कहा है कैसी फजूल बातों के लिए मेरे पास वक्त नहीं है ठड़ी ड़ी यहां इतनी फजूल बातें हो चुकी हैं वहां दोड़ी और से ही आपको देखकर मुझे उस राजा की कहानी यादागी जिसे यह वर्दान था कि वो जिस चीज को छूलेगा वो सोने की बन जाएगी एक दिन गलती से राजा ने अपनी अवलाद पर हाथ रख दिया और वो सोने की बन गही राजा बहुत रोया लाख पच्चता है लेकिन फिर वो बुतला इंसान नहीं बन सका आपकी कहानी भी है यह डड़ी इसलिए आपने बच्पन से लेकर आज तक मुझे अपने सिद्दूर रखा अभी करीब नहीं आने दिया आपने तो वो गलती भी नहीं की जो उस राजा नहीं की थी ना कभी मुझे गोद में उठाया ना कभी सीधी से लगाया क्योंकि आपको यह डर था कि कहीं आपने मुझे चूद दिया तो मैं भी सोने का ना बन जाओ मैं सोने का बन गया तो मेरे नाम पर आप नहीं है जो करोडों का कारुबार शुरू किया वाए इसके कागजात कौन साइन करेगा तापके चेक्स कौन साइन करेगा देडी मैं, मैं एक बार आपको हसते मुस्कराते वे देखना चानका एक बार अपनी इस इस डॉलत की दुनिया से बाहर निकल के तो देखिए इस डॉलत की दुनिया ने मुझे शराब में डुबो कर एक बेकार चलती फिरती लाश पना दिया डड़ी मैं तू दीवारों से बाते कर रहा है बेटे कपूर सब गय है हां मुझे जी जी ये शोर कैसा है हां सक्सेनअ साहब क्या बात है यह लोग आपसे मिलना चाहते हैं ली की बाव हम लोग शीओ छिव दी में रहते हैं बड़ेसाद की तरफ से को couple से अमां नोटे शाह लिआ है कि 40 गंटे के अंदर अंदर हम लोग बसी खाली करके चले जाए हम अपने बाल बच्चों का लेकर कहां जाएंगे साहब सक्सिना साब ये सब क्या हैं विक्य बाबू बड़े मालिक ने कोट की मदद से ये मुकदमा जीत लिया है लेकिन उस जमीन असल में है किसके नाम आपके नाम पर आप जमीन के काख़दाद लेकर फॉरण वहां पहुंचिए हम आपको वहीं मिलेंगे आई मुर्श जी आप बताईए हम चोटे चोटे बच्चों को लेकिए आप कहां जाए विक्य बाबू ये फाइल सबसे ना साब एक महीने के अंदर इस बस्ती के सारे मकान इतने मजबूत बन जाने चाहिए कि हमारे बाप के रादे उनकी बुनिया देना हिला सके जी इस बस्ती के कागजाद तयार करवा कि हमसे साइन करवा लिजीए मौनिंग डेडी आखिर तुम अपनी हरकतों से कब बाज आओगे विक्यी मेरा क्रोडों रुपए का प्रजेक्ट तुमने बरबाद करके रख दिया और साथ में वो कागजाद भी जला दिये क्या दुनिया भर के गरीबों को साहरा देने का ठेका सिर्फ अकेले तुमने रे रखा है डेडी पूत कपूत तो क्यों धनसंचे पूत सपूत तो क्यों धनसंचे मैं समझा नहीं अलाद अगर अच्छी है, अकलमंद है, लायक है तो दौलत एक कठा करने की क्या जूरूरत एद गौत ओलन एक नकारा है थो दौलत एक अकार्वाश्यक गेर डूनों हातों से इसी तरह डोलत लुटते रहे तो एक दिन ऐसा आएगा कि दैडी समद्र में से अगर दो चार लोटा पानी को निकाल दे तो समद्र को कोई फर्क पड़ता है कि अगर आपको ऐसे लगता है कि मैं आपका नुकसान कर रहा हूं तो आप मुझे बेदखल क्यों निकाल दे विकी मैं जब भी तुम्हें कोई बात समझाने की कोशिश करता हूं तुम फदूल की बाते करनी शुरू कर देते हो खैर कल तुम्हारा जनम दिन है भूल नहीं जाना मुझे जी आप भी इसे याद करा दीजेगा हाँ मुर्शी जी आप भी मुझे आद करवाती जीगा कि कल हमारा एक खास मेमान आने वाला है अब जल्दी से केक काट डालो क्योंकि कुछ लोग हमारे इंतजार कर रहे हैं अब ही नहीं क्यों क्योंकि हमें भी किसी का इंतजार है किसका मुंशी जी आप ही बताईए डैडी को आमें किसका इंतजार है वो राइसाब आच्छा समझ गया कोई खास दोस्त आने वाला है अच्छा तुम लोग इंजॉई करो मुझे कुछ काम काम आपका तो एक एक मिनट कीमती है डैडी कोई खास मीटिंग होगी आपकी बेटी क्या हुआ अरे इसते सीदे को फेक रही है बाबा एक और था वो नहीं मिल रहा एक चोटा सा तुफ़ा हम सब लोगों की तरफ से कबूल कीजी बैवान अत्फुलाल जी इसे कहते हैं तुफ़ा हम शाप ही जरूर हैं लेकिन इतने बड़े नहीं यह यह मुच का क्या राज है नहीं तुफ़ा आपको मेरी मुच्छे पसन है न इसलिए आपका दिल रखने के लिए सारे स्टाप ने ऐसी ही मुच्छे रखी है सक्सेना साथ आप ही बाई नतुलाल जी यह तो डबल तुफ़ा हो गया आपके प्यार भरे इस तुफ़े को हम जिंदगी भर अपने दिल से लगा के रखेंगे प्यास से मर जाएंगे लेकिन इसे नहीं कियेंगे सरकार उफ़ा पसंद है न बहुत पसंद आया न तुलाल जी बहुत पसंद आया और अब आप महर्मानी करके खड़े हो जाएं सरकार क्या पुछ से कोई गलती हुए भाई जब आप खड़े होंगे तो देखने वालों को कम से कम ये तो लगेगा कि दो शरीफ आदमी बैट के बातें कर रहे हैं अभी तो ऐसे लगा है जैसे हम खड़े हैं और आप बैठे हैं चलिए खड़े हो जाएं हाँ अम मामला कुछ लेवल करकार क्या बात है मत्सुलाल जी मत्सुलाल जी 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 सरकार क्या बात है आप इस तरह आमें घूर क्यों रहें जी कुछ नहीं ऐसे ही अरे आप सब लोग हाथ रोक के क्यों खड़े हों चलिए जाएं खाईए पीजे एश कीजे और जाएं लेकिन सरकार आप पहले केक तो काट लीजिए जनम दिन हमारा है हम केक काट रहे हैं ना काट आपको क्या फर्क पड़ता है केक तो आपको नहीं काट रहा है चलिए जाएं हमें किसी का इंतुजार नटवर जी आज मैं शोपर नहीं आ सुकूंगी जो जो विकी बाब ने दिया था वो हार खो गया अब मीना जी आफिकर क्यों करती है विकी बाब आपको दूसरा हार दिला देंगे लेकिन लेकिन में कुछ नहीं मीना जी आप तो जानती है अगर आप स्टेज पर नहीं गई तो लोग मुझे जूते मारेंगे कुर्जियों तोड़ देंगे प्लीज ना तुला जी बत्तियां मुझवजी जो गुस्ति यह सब आपकी वज़े से हुआ है मुझवजी जी मेरा घर कर दिया आपने हमारा आपके रदीफ काफिये ने हमारा काफियत तंग कर दिया कर दोब दोटे जी जी किहें एंगो चींट एंग हैं जी हमाराणा के रपएक वो आएगी बेटे जरूर आएगी मेरा दिल कहता है कि चाहे ख्यामत आजाए मगर वो आएगी आएगी चलिए आप कहते हैं तो मान लेते हैं लेकिन मुन्शी जी एक बात कहा है वो आएगी पीना जी ये विकी बाबु वाला हार आपको मिल गया नहीं ये कांच के टुकड़ों के नकली हार है जिसे पेंट है आपके शुकिया करती हो ओ मैं तो समझा कि आपको असली हार मिल गया लो हाज आपने हमारा सपना पूरा कर दिया हमारे तोफे की इज़द रख लिया इतने खुशी हमें अपनी अपनी जिन्दगी में कभी नहीं मिले कि इतने खुशूरत लग रहे हैं हम वही बिंदी वही टीका वही लाली गले में नो लखा वोई यह क्या है विकी बबू यह देख लिया रहे है आपका दिया हुआ वो हाथ छोरी हो गया मैं तो उसे आपके चलम दिन पर तौफे की शेकल में लोटेना चाहती थी मैं मीना जी हमें तो मज़ा करना आता है नहीं हमने अपनी जिंदीगी में चबからब किसी से मज़ा किया उसका दिल दुखा है अब देखिए न हमने आपको नकली हार दिया अब नकली हार तो क्या वो वो नकली हार था हाँ नकली हार था और ने तो क्या असली था हरे भाई आजकल तो बाजार में असली जहर नहीं मिलता हार की तो बात छोड़िए और आपको नौ लाख रुपए का हार दे करके इंकम टैक्स वालों को अपने घर बुलाना है क्या है अजी लानत है आज के बाद मजाक वजाक सब बन पिलकुल बन आपकी इस मजाक ने मेरा मेरी बात सुनओ मीना अरे क्यों मियां यह क्या शिमाकत है खड़े खड़े असली को नुखली बना दिया पूरे नौ लाका चेक देकर मैं यह हार लाया था बाई मुझी जी मौके की नजाकत देखिए उसकी कोई नूर जैसी हीरे की आखें देखिए आपने एक-एक आख से मौती जैसा एक-एक लाख कांसु टपक राता है दो इस आख से टपके फिर दो उस आख से टपके कितने हुए चार फिर दो इस आख से गिरे और दो उस आख से गिरे फिर दो इधर से और दो इधर से कितने हुए बारा एक-एक लाख के हिसाब से पूरे बारा लाख हुए इससे पहले कि वो और आंसु भाई मैंने कह दिया कि हार नकली है अरे भाई नौ लाग के हार के लिए बारा लाग के आंसू डैडी को पदा चलता तो कहते ना लाइक तुम्हें धंदा करना नहीं आता है मुहबब भी की तो वहां भी खाटा है आई ये पुलिस स्टेशन चलते हैं चलिए ठैरो ठैरो बरखुरदाल क्या वात है शरे जाते कहां हो टैरो भाई अब जलो नौ लाग का हार और आप कह रहे हैं कि छोटी सी कंप्लेंट है पाई मुन्शी जी ये दुनिया पैसे की इतनी दिवानी क्यों है यहां हमने नौ लाग का हार वाई इस्पेटर का हाथ और कलम तोनों रुके अवा अन्वर मिया है हमें गिमत की परवा नहीं हमें परवा है उस हार की जिसे हमने उस कीमती गले के लिए खरीदा था यह कौन सा कीमती गला है विकी बाबू जिसके लिए आप इतने परेशान हो रहें बाई अन्मर मिया यू समझ लो कि तुम्हारी होने वाली भावी है और अब उस हार का ढूनना तुम्हारी जुम्हारी जुम्हारी आप यहां पूली स्टेशन जी हार की असलित तुम्हें जानके ही हो मगर आप क्या चीज़े हैं अब तक मैं नहीं परचन सकी हाँ हम चीज़ क्या है मुन्शी जी हम इन्हें बता दें कि हम चीज़ क्या है पता है इंस्पेक्टर साब हाकीमती गला बाबा मैं मैं मीना को अपने घर की जीरत बनाना चाहता हूँ लेकिन वो है वो है कि उस शेराबी की रखेल बनना चाहता है सारा जेहर उगल चुके हो या अभी कुछ बागी है बेटी मैं यह सब क्या सुन रहा हूं बाबा आप कदमों के आहट सुनकर आने वाले को पेचा लेते हैं लेकिन अपने बेटी को नहीं पेचन सके मगर बेटी तुम्हारे बारे में यह नटवर साहब नटवर साहब इनकी अस्यत आज में बताती हूं इस दौलत के लालची ने कई बार मुझे आमिरों के साथ भेजना चाहा मगर मैंने इंकार कर दिया और दो और विक्य बाबो की दौलत को लूटने के साधिश में इसने मुझे साथ मिलाना चाहा अगर दो वक्त के रोटी के लिए यही सब जाता हूं मगर याद रखना यह जो आपने मुझे इज़त बख्षी है इसके बदले में मैंने तुम्हें टके टके पर नहीं नचवाया तो मेरा नाम भी नटफर्शाह नहीं आप क्या होगा बाबा आप फिकर मत किजिए मुझे टीवे पर नोकरी मिल गई है और आज की शाप मेरा पहला प्रोग्रेम है नमस्कार आज पहली बार हम आपके सामने पेश कर रहे हैं स्टेज की मशूर कलाकार कुमारी कहां कले मुझे जी आप बैठी हम अभी आते हैं कर दो हम आप को क्या क्या बाचर मिल अच्छल के तो है यहीं गया तब फिर यहां से वो शायद बाएं गई नहीं वो लानत है यार अच्छा हुआ पोस्ट मैन नहीं थे वरना किसी की चिट्थी किसी के भी घर नहीं पहुंच पाती बाई साब बात सुनिये गाएं एक में इस कॉलनी में मीना जी रहती है शायद आप उने जानते हों बड़ी मशूर कलाकार हैं अभी अभी टीवी पर उनका गाना आ रहा था आप उनका पता बता सकते हैं अरे ये चाकू हाँ ये चेंड सुने के है बाई साब हाँ निकालो आप ये घड़ी के आप चाकू मुझे आप ये घड़ी निकालो घड़ी निकाल आपकी अंगोटी बड़े खूबसूरत है और मेरे हाथ की खाली है देखिए सब कुछ तो ले लिया आपने अब तो मीना का पता बता जीजिए आप अब तो मीना का पता बता दीजिए बताओ बहुत आसान यहां से सीधे चले जाओ वहां बाईं तरफ बहुत सारी बिल्डिंग है वहां नीचे खड़े होकर मीना मीना चिलाओ जहां भी होगी आजाएगे ये तो अजीब ही बात हो गई कमाल है भाई हमारा सारा माल ले लिया उपर से मीना का पता भी नहीं बताया खैर भगवान आप लोगों को खुश रखे चलो पीटर की बाहर पे जाकर रोकड़ा दारू पीते हैं माय मीना का पता अच्छा पता करी लोगा ये क्या क्या आप नहीं इतनी रात है भाई ती वी पर तुम्हारा काना सुना तुम्हें देखा रहा नहीं गया चले आए कहते हैं कि लोग प्यार में लुट जाते हैं आज तो हम वाकरी लुट गया है लुट गया है वो के से अब क्या बताए तुम्हें चलो बताए देते हैं पताए कि अब है कि अब है कि अधिक कर दो मेरा नाम मों बोलो कि अधिकता नहीं जाला बटली खाली है कि लास खाली है और राज अपन उधार नहीं रुकड़ा पीदा है रुकड़ा जाओ जा करा रहा हूँ अपना नाव है लाओ बाए कुछ पिलाओ की बापो आप और यहाँ बाई इश्क को इलेक्शन में ऐसा ही होता है कभी तख मिलता है तो कभी तखता है आपके मतलब की चीज यह तो नहीं मिलेगी अरे यह जब बैट्रोल ना हो तो गाड़ी को घास लेट से जला लेना चाहिए यह क्या है तुमारे हाथ भी पेट्रला ओला हो आप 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 लोगों को एद्राज नो हो तो मैं यहाँ बैट सकता है इस दुनिया में शरीफ लोग भड़ी मुश्किलने मिलते हैं एक आप है एक साले वो चार बदमाच थे हैं कौन भाए वह वही दिखने में तो आप ही जैसे थे लेकिन एक आप है एक साले वो थे हमने अपनी मीना का पता क्या पूछ लिया वच्चे से शाले ने चाकू निगा लिया और हमारी गर्दन पर लगा दिया और हमारी चेन उतार लिए उसके बाद लिए पर चाक से क्या वात है पिओ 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 जैसे हमारी घड़ी उतार ली फिर एक ने यू किया और हमारा बटवा निकाल लिया फिर हमारी अंगूठी उतार ली लेकिन भाई साहब अफसोस जिस बात का है वो यह कि हमारे दिल की सबसे कीमती चीज वह रुमाल हमसे चीन किले अरे भाई पर यह वाक्या हुआ कहां यह जो नुक्र है मां यहां से जा रहा था और सालों में मुझे दबोज के कंगाल बना दिया एक दम देखिए आप लोग तो बहुत शरीफ लोग मालूम पढ़ते हैं एक आप है एक साले वो थे अगर आपको वो मिले तो उनसे कम से कम मेरा वो रुमाल आप वापस ले लिजेगा हैं खोशेश करें बहुत शरीफ लोग हैं एक आप हैं एक वो थे अच्छा प्यों जारे जड़ा सोड़ा देरा भाई हैं पीजे पीजे मैं चलता हूं सबसे जरूरी बात तो बताना मैं बूली अभाई साव आप खड़े होंगे वो जो हैं चाल बड़े पदमाश हैं वो हराम के डखकन बाद बाद पे चाकू निगाल लेते हैं अगर आपकी उनसे मुलाकात हो तो सबसे पहले तो आप इस चाकू को फेर दीजेए फिर कुर्स हटा करके एक को तो आपके पहले तो उसे पहले तो यह दोनों यहां गिरे अब पहला वाला था न वो अधर से उठेगा अब यह यहां गिर गया अब वो जो पहले वाले को हमने मारा था वो आहिस्ति आहिस्ति उठेगा और उठने के बाद अपना बाया हाथ उठाएगा और मारा यहां तो हाथ कर देगा कि उनमें से एकाद ऐसा भी होगा जो बिना पटाए हदाक कर देगा जो लोगों के लिए ऐसा करना चाहिए पहले पहले पीछे से आया था वो दुबारा आएगा आ करके पीछे से पकड़ लें अलो भाई इसकी परवाह मत करना यह कुछ कर नहीं सके तोड़ा साही लाय टुलाएगा लेकिन कुछ करेगा लें करेगा सामने वाला वो जैसे ही पंच मारेगा उसे घुमा करके इसे दो अब यह तीन तो हो गया और क्यों पाइड पचा चौथा जो है वो सबसे पहले यह क कोशिश करेगा तो इसको आगे करें यह गया फिर दूसरा पंच मारने की कोशिश करेगा तो इसको आइसे करें तो मारा साइस छोटा कैसे हो गया तो खिर फंप्सरा जिरा रिझके। ज्चमनों है? जढ कर बा. 공नो पूरो! मज है.. उस लुपा ई लिएे. मे. हाँ तो मेरे शरीफ भाईयों एक आप हैं एक सले वो बदमाश थे वो हराम के ढकन इतनी आसानी से छीना हुआ माल वापस नहीं देने वाले उनका तो एक एक के निशना पर लिएन कहां तो चीन निए पूच़े और दूसरस घरेवान पकड़ के पूचना पड़े गा तो वो घड़ी निकाल के देड़ा और इससे पहले कि आप तीसरे का किरेवान पकड़ के पूछें वो खुद बखुद बटवा और अंग उठी निकाल के देड़ा अब रहा सवाल उस रुमाल का जिसकी वजह से बात बहुत आगे बढ़ सकती है तो वो रुमाल ये तो नहीं हाँ यहीं तो है वो रुमाल तुम्हें कहांसे मिला है साथ इन लोगों ने यहां फेक दिया था हाँ देखो बच्चा इस रुमाल के लिए मैं अपनी सारी दौलत दे सकता हूं लेकिन फुलाल मेरे पास इस बटवे में जितने पैसे हैं वो सब तुमारे तुमारे तुमार किया हो सब मैं दिन में पढ़ाई करता हूं और रात को यहां नोक्री करता हूं देखो बच्चा तुम खूब मन लगा के पढ़ना और आंदा कभी किसी और चीज की जुरुत पढ़े तो मेरे पास हां जाओ हां तुम मेरे प्यारे श्रीफ जादो बस एक बात और उन हराम के ठटकनों से कह देना कि आंदा अगर कोई मीना का पता पूछे तो सही पता पता है आएंदा अगर कोई मीना का पता पुछे तो पता ना बताएं माल तो चोको है पर इतने दाम कोई नहीं दे जो देना है वो दीजिए जल्दी तुम्हारा हिसाब किताब तुम्हें पुली स्टेशन में चलके करूंगा आए सेट जी चलिए चोरी का माल खरीदना भी जुरम है चलक वक्त तो हो गया भै ये तो बिल्कुल स्वेंबर जैसी बात हो गई है पर सरफ इतना है कि पहले जमाने में लड़की अपना वर खुद चुनती थी और आज लड़का अपनी पत्नी को चुनेगा बस आता ही होगा हागे डरी हाई मुशी जी आउगे ता राखिया बनवाते बनवाते तो हम ठक गया आज और बहने अब तो आरे हाथ में जगा भी नहीं अई ता बोलो ये बहने नहीं हैं तुमारे रिष्टे के लिए आई हैं रिष्टा हाँ हम अब तुमारा घर बसा देना चाहते हैं पी जानत है साब चाहिभी कोई पीने की चीज है जिसने पी नहीं विस्की किसमत फूट गई उसकी बात का बुरा ना मानिएगा विकी को तो मदाग करने की यादद थे वो तो हम भी जानते हैं डैरी आप हमारी तरफ इस तरह गुस्ते से क्यों देख रहा हैं अरे भाई हमारा परेशे करवाई यह हमारी जिंदी की का सवाल है बिना जान पर चान कर रिष्टा तो एक तरह हम किसी से दुश्मन ही नहीं करते बोली साब क्या नाम है आप मिस्टर गोरे बताइए और यह है मेरी बेटी मिस काजल और बताइए दुनिया वर की कालक तो आपने अपने जिस आप लोग विकी की बात तो सीरियसली नहीं लीजिएगा मेरे बेटे को तो मुझा जाने करने की आपने की आपने की बात जो दारू पीने का मज़ा है वो सिर्फ आप जानते हैं या हम जानते हैं और कोई नहीं जानता है विकी यदर आओ मजाग की भी कोई हद होती है तुम्हें इन में से एक लड़की के साथ शादी करनी है एक से की उड़ाडी मैं आप उसे शादी नहीं करनी है तुपरा हो हाँ तो मैं अपने विकी की शादी उस लड़की से करूँगा जो इसकी शराब छुड़वा दे है अंकल ये तो मेरे बाए हाथ का खेल है इनकी शराब तो मैं एक ही रात में छुड़ा सकती हूँ अरे तू क्या शराब छुड़वाएगी तू तो खुद दिका के पीती है ये देखिया अंकल तू कौन सी सती सावितरी है साथ साथ बॉइफरेंड रखती है बंडे को एक, ट्यूजडे को दूसरा, वेनजडे को तीसरा, थर्स्डे को चौथा, फ्राइडे को पांचवा और सेट्रोडे को छठा अरे तेजी तो संडे को भी छुटी नहीं होती है अब अंकल जरा इनकी भी तारीफ सुन लीजी वो क्या है कि वो हर बार एक नए बाइफरेंड से मिलवाती है ये कहकर कि वो इनके कजिन है आप मेरी होने वाली पत्नी है और मेरी होने वाली पत्नी से आप मार खा गई मांची जी क्या है अवाली गजी काली बाली की तेकी है से रहने यहां यह देख लिए यह पीली वाली यह पीली वाली को भी पढ़ने वाली यह पीली वाली बहुत जल्द नीली पढ़ने वाली है है कि अध्यां को सभाएं कैसे मिन्षी जीर्घ सन नित्रापिदी के साड़ी यह सुन्रा खादा लेकन द्रौपती द्रौपती की साड़ी उता रहे हैं तो पहली पार देखने को मिल रहा है मुशी ज़िए आपके देखने लागी चीज़ नहीं है चलिए क्यो? कवर देन, मैं बहुत शर्मिंदा हूँ बात दरसल ये है कि विकी को वो मजाख करने की आदत है कपूर साथ कभी कभी कुछ मजाख मेहंगे भी पड़ जाते हैं खामोश! पहले तुमने मुझे घर आये हुए मेमानों के सामने जलील किया मेरी इज़त खाक में मिला दी और अब, अब एक नाचने वाली करिष्टे लेकर आए हो दैरी अगर आप किसी की इज़त नहीं कर सकते हैं तो इसकी बेज़ती करने कभी आपको कोई हक नहीं है मीना आपकी होने वाली बहु है क्या इस घर में बहु बेटियों को इसी नाम से बलाया जाता है और अगर मीना एक नाचने वाली है तो आपकी पसंद की वो लड़कियां कौन थी जो आज सब के सामने एक दूसरे का फोल खोल रही थी चलते फिर तेश्तिहार गली गली में पिकने वाली वो गंदी खुली किताब है जिने कोई भी बासकता है अच्छा तो इस घर के फैसले तुमने कब से करने शुरू करती है दैडी मीना मेरे जिन्दगी मेरा प्यार है आपका कारोबार नहीं अपने कारोबार के फैसले आप कीजिए लेकिन अपनी जिन्दगी के फैसले करने का मुझे पूरा हक है देखो विकी अगर तो मुझ दो कौरी की नाचने वाली को इस घर की बहु बना कर लाना चाहते हो तो कान खोल कर सुन लो तो मुझ दो की नाचने वाली को लाकर यहां बिठाना चाहते हो तो इस घर की खुबसूरती में एक बद्नमाद दाग लगा देगी धबा लगा देगी तेखो विकी, मैं मकमल में हीरे जोहराच जड़ने का शौकीन हूँ ताट का पैवन लगाने का नहीं तुम्हें आज तक जो चाहा, जैसे चाहा किया, मैं कुछ नहीं बुला लेकिन आज दुबारा कान खोल कर सुन लो मेरे जीते जी, कोई नाचने वाली इस घर की बहु बनकर इस घर में कदम नहीं रखेगी, समझे मेरे जीते जी, अगर तुम्हें दो काड़ी की नाचने वाली को इस घर की बहु बना कर सुन लो तुकान ठोल कर सुन लो, ये मेरा घर है, किसी नाजने वाली का कोठा में हूँ, जहां से वाली की जनकार दोला है। कि पांच लाग मेरे जी ते जी कोई नाजने माली इस घर में एक्तम नहीं रही है कि तुम किसकी जादत ने आई हो तुम सुनाने मेरे बाद ने भी क्या गा तुम इस घर के गांच एक खब्राओ मैं राइस साब अवर्णाफ कपूर का एक लौता बेटा जिन्हें मकमल पर हीरे जड़ने का शौक है ताज के पेवल्द नहीं पजास लाग कर्च की उन्हें इस कमरे की सजावत में ये ढाई लाग का ये पुत्ला ये तारिस का बारा लाग का पुत्ला ये जूमर पाच लाग का ये क्रालीन और तुम तुम क्या हो हैं एक एक नाकने वाली तुमारी ये लुकात क्या है चली तुम्हेरा बाप तुम्हें धक्के मारके निकला देगा चली जाए चली गई मीना तुम लोगों की वज़े से मेरी मीना चली गई तुम सब मेरे बाप के लाए हुए जरहरीद खुलाम वो मेरे बाप की तरह जब भी तुम्हें मौका मिला दौलत की बर्चियों से मेरे असास को चीर के निकल गए तुम लोग मेरे जमीर को सुनेरे खंजर से काटके टुकणे टुकणे कर दू तुम सब मेरी वो खुशिया हो जो मुझसे चीर ली गई है और नुमाइश का समान बना कर मेरे घर में ले लादी गई तुम ही ने मेरे बाद को यह इसास दिला कि मुझे खुशी पाने का कोई हक नहीं तुम ही मुझे यह कोई मेरी बच्चे बें आढ़ा है मुझे तुम से कुछ बाते करनी हैं चल दी उपर आओ मेरे पास वक्त कम है मुझे जी आप महीं धरी कर दो कि पूलuję झांना थूले खी हैं करें। मुझे जाओ यहां से क्या हुआ हम इन वेटी कुछ नहीं मुझे जी मैं अपनी अवकाद भूल गई थी विकी के पिताजी ने मुझे एकसास दिला दिया कि हम लोग जो उनके पाउं के धूर तक नहीं छू सकते उनके बेने का हाथ कैसे था सकते है कि का अधार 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 है अरे बर्यों सुनो जी साप यहां मेना जी रहती थी कहां गी वह तो चली गई साथ तो चली गहीं कुछ आज ही सेट छोड़ के करे तो मैं कैसे माल वह उन्ही के पास काम करता हूं भाई और बहनों, कपूर सहब ने कितने स्कूल बनवाए, धरमशालाएं बनवाए, यतीम खाने बनवाए, अस्पताल बनवाए, आप लोगों की कितनी सेवा की है, ये तो आप सब बहुत अच्छी तरह जानते हैं, मगर अब चुनाओ जितने के बाद कपूर सहब आप लोग अजितने के बन चाहिति हैं, मगर बनवाए, ये तो आप लोगों की कार अच्ताल बनवाए, ये ंप।। झाल झाल मेरी विरान जिन्दगी में मुझे भी थोड़ा सा प्यार मिला था मगर इन्होंने दौलत की तलवार से मेरे प्यार का गला कार दिया ऐसे कातिल से आप प्यार की आस लगाएं बैठे हुएं यह भागू यह क्या कहते हैं आप ठैरिए सकसेना साब हमारी बात अभी पूरी नहीं हुई मेरे प्यारे गरीब भाईयों आज तक मैं इनकी दौलत के दल्दल में सिर्फ इसलिए फासा रहा क्योंकि मैं आप लोगों को भूक और गरीबी के दल्दल से निकालना चाहता था आपके गमों को बाटना चाहता था लेकिन आज के बाद मुझ पर आस मत रखीगा क्योंकि आपके सामने मैं विर्टी करता हूँ अपने बाप से कि वो मुझे अपनी दौलत से बेदाखल कर दें आजाद कर दें मुझे इस कैद खाने से बाप सूस हो रहा है मुझे मैं तो समझता था कि मैं एक करोड़ पती बाप की उलाद हूँ लेकिन आज मालूम पड़ा कि मैं तो एक भिकारी की उलाद हूँ क्यों आप सब लोगों के सामने इस वक्त वोटों की भीक मांगने के लिए हाथ पहला एक खड़ा कुआ बाफसूस हो रहा मुझे मुझे जी आप यही ठरिये विकी बाबू हाँ अन्वर कैसे हूँ मैं तो ठीक हूँ लेकिन आज मैंने आपका बहुत ही अजीब रूप देखा फूल बरसाने वाली जुबान से अंगारे बरस रहे थे जवाग लगती है इंस्पेक्टर तो धुआ तो उठेगा ही आखेर बात क्या है कुछ बताईए तो सही क्या बताएं इंस्पेक्टर हमारी तो जिंदगी ही खो गई आप कंप्लेंड लिखवा दीजे मैं ढून दूँगा हमाँ छोड़ो इंस्पेक्टर एक हार तो ढून नहीं सके हमारी जिंदगी ढून होगे तुम दिखी बाबू मैं आपको यह साबित कर दिखाऊंगा कि हम पुलीस वाले तिजोरी की दौलत के साथ साथ दिल की दौलत भी ढून सकते हैं खर आज मेरी जिंदगी का बहुत बड़ा दिन है और मैं यह चाहूंगा कि आप आज शाम एक मिनट एक मिनट खुशी के मौके पर मायूसों को नहीं बलाना चाहिए मैं फिल बिगड़ जाती है विकी बाबू जिनका अपना दिल तूटा होता है वो औरों का दिल नहीं तोड़ा करते आप अगर नहीं आएंगे तो मैं यह शाम बिलकुल नहीं मनाऊंगा अच्छा भाई हम आज जाएंगे आज शाम को है ना जी मैं आपको लिने खुदा हूंगा अच्छा खुदा हाफिस आज का दिन मेरे लिए बहुत ही मुकंदस दिन है विकी बाबू बरसों पहले आज के दिन किसी फरिष्टे ने मेरी बे सहारा जिन्दगी को सहारा दिया और मुझे इस मंजल तक पहुंचा दिया मैं जानता नहीं कि वो फरिष्टा कौन है कहा है लेकिन खुदा से दुआ है कि वो जहां भी हो तुनिया की हर खुशी उसे नसीब हो उसे की याद में मैं ये दिन सेलेब्रेट क्या करता लेरीज एंड जेंटलमन्स ये है मेरे बहुत ही अजीज दोस्त मिस्टर विकी कपूर अरे भाई अनुवर मिया इन्हें कौन नहीं जानता फिर तो आप सब ये भी जानते होंगे इन्हें शेरो शायरी का बहुत शौक है क्यों भी कि बाबू आज इस खुशी के मौके पर कुछ हो जाए बाई इन्सपेक्टर एक टूटे हुए दिल से खुशी का राग तो निकल नहीं सकता है लेकिन अभी तुमने मनजल तक पहुँचने की बात की तो उससे कुछ याद आया हमें वो सुना देता हूँ वेकि बाबू आदी खुशी देकर वापस जा रहे हैं आपने बादा किया था मेरे घर में ज्छांक कर जरूर देखेंगे बाई इन्सपेक्टर देखो तारा ज्छांकी की हमारी यादत तो है नहीं लेकिन अब तुम कहते हो तो देखे लेते हैं आये मैं आपका बेहाद शुक्र गुजारू आये वेकि बाबू Most welcome वाँ, बहुत खुब घर थोड़ा छोटा है लेकिन अगर हो तो मैसा ही हो तुम तुम कहां चली गई चिमिना मैं तो इस भारी दुनिया में बिल्कुल अपके लगो क्या बवारा इसी सजा मुचे मत देना तुम खो जाओ कि तो क्या वेकि जी सके मत करो ऐसी बाते, मत करो सच सच मेन मैं तो आज तक जिया ही थी तुम्हे पाकर ही मैंने जिंदकी पाई है वेकि विकी बाबू मैंने कहा था ना मैं आपको आपकी जिंदगी ढून दूँगा ये रही आपकी जिंदगी और ये रहा इनका खोया हुआ हार मीना जी तो अपने बाबा के साथ शेयर छोड़कर जा रही थी ये तो अच्छा हुआ कि मैंने ने देख लिया और यहां ले आया आप तो आपको पुलीस वालों से कोई शिकायत ने शिकायत कैसी इंस्पेक्टर आज से तो मैं आपका कर्सदार हो गया हूँ इतना बढ़ा कर्स में उतारूंगा कैसी बस हम पुलीस वालों को इतना निकमाना समझकर इंस्पेक्टर एक एक ऐसान और अपनी अमानत कुछ दिनों के लिए तुमारे हवाले कर रहा हूँ हाई कौने आप मैं हुवी की जालिंग आपके प्यार में खायल यहां क्या दर रही हैं आपका इंतजार कर रही हैं अगर मैं ना निकलूं तो तो मैं आपको उठा के बाहर भाई दो तो फेके ना अरे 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 आपने तो सच मुछ मुझे उठा लिया हाई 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 कपूर साहब यह देखिए नो देखो मीना मुझे बता यह बल्लो है कौन नटवर शाह की रखेल तो यह नटवर और उसकी रखेल का खेला हुआ खेल है यह नटवर होगा करा शालिमार हॉल में आज उसका पहला शो है अब आप हमारी शराब का कमाल देखी याद है मैंने तुमसे का था कि एक दुम्हें बाग बड़ी स्टार्ट मना हुआ और आज वो बगत आही कि विकी बाभू तुम तुम नहीं आप हम हम हैं तुम तुम हो जी हां मेरा कहने का मतलब तो वही था और विकी बाभू अच्छा होगे तुम मेरा मतलब कि आप आज यहां पर आगए क्या है कि मैं आज पहली बार इन दो कन्याओं को स्टेज बापेश कर निगली जा रहा हूँ पहले और आखरी बार जी हां आखरी बार भाई तुमने अख़वारों में हमाई तस्वीर छपा कर हमें आने की दावत दी तो हमाजिर हो गए अब हम तुमारी और तुमारे कलाकारों की होसलावजाई दिल खूल के करेंगे विकी बाभू, शो का वक्त हो गया, मैं दर जल्दी में हूँ जैरो ना, वक्त वहां होगा, शो यहां होगा सैगल साहब जी विकी साथ, जी, वो सारा समान आ गया है, जी हां आ गया है, क्या कर लाया है, दो हजार सड़े हुए अंडे, तीन हजार चोवजार से फटी प्रानी चपले, और पांच हजार गले सड़े टमाटर और संत्रे, ठहरो ना, बर कहां जाए, मुनशी जी, आप सेगल साब के साथ, सामान पबलिक में बराबर बराबर पढ़ा है, बाई एक ही दिन में हमें मशूर करने की खुशी में जशन होगा, ये दोनों नाचेंगी और तुम इन दोनों को प्योई, मैं, विकी बाबू, मैं तो शराब पीता ही नहीं हूँ, बई शराब पिलाना तो हमारा काम है हाँ, तो नटवर्श शो ऐसा होगा, कि जब तक तुम पियोगे, ये दोनों नाचेंगे और जब तक ये दोनों नाचेंगे, तुम पियोगे, तो बई, फिरोट विकी बाबू, किसी को जबरदस्ती शराब पिलाना हा, तो पाप होता है हाँ, पाप क्या है, पुन क्या है, मैं चीतना चानते हैं, तो शल्ब, चल्दी विकी बाबू, बहुत कर दी है झाल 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 हाँ झाल तुम हमेशा कहा करते थे कि मैं तुम्हें अपनी दौलत अपनी जायदाद से बेदखल करता हूँ तुम्हें आजाद कर दो इन पेपर्स पर दस्कत कर दो मैं आज से तुम्हें बेदखल करता हूँ कभूल तहाब हाँ एक मनेट बुंशी जी आज आप प्रीच में कुछ नहीं बोलेंगे कहीं सान हो कि आपके बोलने से डैडी अपना इरादा बदल दें सक्सिन असाब पेंड लईए यह काम तो आपको बहुत पहले कर लेना चाहिए था डैडी खैर देर आये दुरुस्त आये बहुत बहुत शुक्रिया है बहुत बड़ा अश्सान किया है आपने मुझे पर दौलत की जंजीरों में बंदे वयविकी को आपने आजाद पर दिया यह लिजे आज से सब कुछ आपके नाम एक बार मीना का पता जानने के लिए मैंने ये चीज़ें कुछ शरीफ आदमियों को दी थी आज अपना पता जानने के लिए खुद को पहचानने के लिए दोबारा ये चीज़ें एक शरीफ आदमी के हवाले कर रहा हूँ क्योंकि उन शरीफ लोगों को भी इंचीरों से प्यार था और आपको भी प्यार है एक मिनिट एक किम्ती चीज़ और भी देने बाकी है ये लीजी जिस दौलत पर आपका हक नहीं रहा उस दौलत से खरीदे हुए दोफे को रखने का मुझे भी कोई हक नहीं देखो दैटी ये है हमारी पसंद और ये है आपकी पसंद चलो मिना मुझी जी आप कहां चल रहे हैं अपने बेडे के साथ हाँ और कहां मेरे साथ आप का जाएंगे मुझी जी जाज़ा बेटे एक बार मैं ये घर छोड़ कर जा रहा था और तुमने मुझे रूख लिया था और आज तू जा रहा है तो क्या तेरे साथ मुझे आने का कोई हक नहीं तेरी खातरी तो आज तक में इस घर में था बनना कपको चला गया होता तेरे स्वाँ मेरे जिंदिंग में और है ये कौन लेकिन मुझे जिस घर में अंधे रहते हो उस घर में एक लाठी का होना बहुत सुरूरी है ये दौलत बाले सरफ सूने चांदी की लाठी इस्तेमाल करते हैं एधी लाठी कुछ छूना भी इनकीशान के खिलाव है बेटे चल पीकी साब हम सब पर आपके इतने ऐसान है कि अगर हम हजार जनम मिलें तो अभी आपका कर्ज नहीं अतार सकते अरे कैसा कर्ज लोगों ऊपर वाले हैं लोगों लोगों के नाम मानी ओडर भेझ भी जा था वह मणी ओडर दॉल वालों की तियोरों में बंद पड़ खोल तो अनी और पर भी एसान् कैसी इसमेन लिए है चलते दौलत की बैसाकियों के सारे चलते रहे, आज अपने पैरो पर चलने की हिम्मत कर रहे हैं, तो फिर चलने तो, नहीं, हम आपको नहीं छोड़ेंगे, नत्सुलाल जी, फिलाल तो आप मीना जी को घर छोड़ेंगे, जो हुकूँ, मीना तुम इनके साथ घर जा मैं, तुम्हे अरे, ये क्या कर रहे हैं, अनवर्णिया, हमारे सामने जुकने का जमाना गया, मैं जुक नहीं रहा हूँ, विकी बाबू, बल्कि उस नेक इंसान के ऐसानों का शुक्रे आदा कर रहा हूँ, जिसने मुझे इस काबल बनाया, नेक इंसान और हम, जी हां, विकी बाबू, व वो तुमा, जी हां, हैद मास्टर साब ने मुझे सब कुछ बता दिया है, मैं वही अनवर हूँ, जिसके बच्च्पन में आपने आसू पोछे थे, अच्छा तो मास्टर जी ने अपना वादा तोड़ दिया, अपने आख़ी वक्त में, मेरी जित के सामने, उन्हें आपको बिया हुआ वादा तोड़ना ही पड़ा, अब वो इस दुनिया में नहीं रहे, पिकी बाबू, याद है आपने एक बार मेरे छोटे से घर की तारिफ की थी, अब ये करीब दोस्त, आपको उसी घर में रहने की तावत देता है, भाई अनवर मिया, अभी अभी तो हमें सोन आपने चांदी की दीवारों और खौबों की दुनिया से अजादी मिली है, सुबह का सूरज निकलने दो, दुनिया की असलियत, हकीकत की सूरत, इंसानों का असली रंग तो देख लेने दो, उसके बाद तुम भी हो, हम भी हैं, मुलाकातें तो होती रहेंगे, आए कुछ नहीं बे रहे, ठाग गया हूँ, आच्छा, ये ट्रैवर, गारी रोको, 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 अरे मिक्की बेटे, तुम यहां सुना है के तुम्हारे बाप ने तुम्हें बेदखल कर दिया, वो क्या जाने हीरे के कद्र, तुम्हां मेरे साथ, काहां, मेरे घर, अपने घर ले जाकर मैं तुम्हारे बाप को मूत और जवाब देना चाहता हूँ, मेरे बाप को मूत और जवाब देने वाला मेरे सवा कोई पैदा नहीं हुआ, गुबर्धन सेट, और वो जवाब मैं उन्हें दे कर आ रहा हूँ, रही बात आपके घर चलने की तो, मैं जानता हूँ कि आप मुझ पर यह महरबानी क्यों कर रहा हैं आपकी इकलोती बेटी है और आप उसकी फर्माइश बूरी करना चाहते हैं मैं अभी बिजनसमेन का बेटा हूं अभी अभी समंदर छोड़के आ रहा हूं कि अभी और गवर्दन सेट समंदर में तेरने वाले कुऊं और तलावों में डुपकिया नहीं लगाया करते हैं कि आई बात समझ में नहीं बात जरा उनशे लेवल किया है मुझ जी बेटे अगर तुम्हारा लेवल मैंने सेट नहीं किया तो मेरा नाम सेट कोवर धंतास नहीं हाँ हाँ सारा शहर घूमने के बाद ये जगां कुछ ठीक लग रही है मंशी जी वाह कितनी शांती है यहां पर हाँ की रात गुजारने के लिए इस अच्छी जगां और क्या हो सकती है वैसे इस मंदिर की हालत भी कुछ हमारे जैसी है मुझे बेड़े मुझे तो ऐसा लगता है कि इंसान नाराज होकर भगवान को भी यहां से निकाल दिया कि मुझे यहीं सो जाते हैं बेटे मैं तो सो जाओंगा मगर तुम्हें यहां नहींदा आएगी मेरी फिक्र मत कीजी मुझे आज तुम्झे यहां यहां इसी नहींदा आएगी लगेगा मुद्ध तो बाल सो जाओं कि यहां जिन्दग के दिए तेमाब होती है आए अरे गर्गे बाई हम तो लगी तोने भाई माफ करना माफ करना भाई कि यहां जिन्दग करना भाई आए जितनी वी मैसर नहीं में खने में जितनी हम शोर दिया करते थे पायमाने में जितना औरा आए झाह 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 झुरिय रलत मुश्री, मुश्री कहाँ चले था, साब, कौन हो भई, साब, मैं वो, प्यचानन नहीं साब, उसे दारू का एड़े पे, जब आपने रुमाल के बदले में, बक्षिस में मुझे अपना बटवा दे दिया था, जिसले फूरे सारे पांच हजार उपे थे, हाँ, याद आया मजे याद है, उनी पैसों से मेरे एक चाय की दुकान खोली है, भारे पे खोली भी ले लिए, मेरी मा आपको बहुत दूआ देती है, साब, किसमत वाले हो की मा का प्यार और मा दोनों तुमारी साथ है, आप ये के क्रिपास है, हाथ नहीं जोड़ते, दुनि मुंशी जी की तलाश है, ना जाने हमें कहां छोड़कर चले गए, वो हमाने मुंशी जी है, वो अगर तुम्हें कहीं दिखाए दे तो हमें बताना है, ये लो 25 रुपए, अगर और पैसे चाहिए तो दो चार फेर और लगा लो, ठीक है, क्या फेर और लो, क्या है! जुआ जब में अप्पता नहीं जाओंगा मुझे भी बहुत काम है बहुत काम है प्रोटा बाबा जो पिर बहुत पुछिजी है जो प्रोटा ने जो पिर अप्र मुझे तुगान पर देजाओ मुझी पूर्चन कौन से कमरे में वो सामने वाले कमरे में वो कैसे हैं लोग साब उनके बचने की उमिद बहुत ही कम है कर दो चने मुझी आजी झागा में वो जो बोची एंगुक्या झागाँ एंगे के कमरे में वो मुझी एंगे एंगे एजर एंगे से एंगे कि कमरे में वो साब्यों है का मुच बुरी दे बुरी मंच देज्ग है का मुच बुरी दे विकी मेरे बच्चे किसमत की बेर खुनके में जंडगी बरहदास्ट करता लग लिकित के लाट तेरी श्राफ खे लियर गळभ मेरे से बरदास्ट पना हो सकी मैं डान्दा हूँ पेटे, कर्ट्व रूटी के बगार जंदा रहा सुथा है यकल शराप के बगार लगी पेटे, देख, देख ली क्या लाया हूँ देख, देख, आप, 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 अब इसके लिए, मुझे अकेला छोड़कर चलिए देख, अपने बेटे से इतना नराज होने का हक है आपको, मेरा सब कुछ तुआप ही हो, घम, घुस्सा, प्यार, मुभबत, मेरे आंसू, मेरे बच्पन, मेरी जवानी, सबाभी की गोद मेरे कोज़ा, मेरे, sabाभी की बन्हीं एपको, मेरे मुझे des, कि अव गले ही हो, मेरे हो, इसक गलिए, मेरे शेया, मेरे जैंसुआँए ...şar 앞 चूर्ड रुर्डॉ क्ये थिया कि मुचिझे मनिषा चूरॉड देखिए, अब अब रहे क्र लुचिच मनिषा चूरॉड भी अब भीचे चूर मिचे भीचे इप अब भीचे चूरु सर इस इंदिए अब भीचे दे गोट मेकले अपने हाथों से मुझे समाला अब मुझे भी मौका दीजे कि मैं आपने सेवा कर सका एक बात से बढ़कर हग तो आपने निबा दे लेकिन अपने इस बेटे को आप मौका दीजे कि वो अपना फर्स भूर कर सका शन आपना हिकि विएकि वोग्क दीजे कि वो आप być लेखे मौका दीजे मौका दीजे कि वचीजे हो घीजे को फड़का दीजे, कि वोग्कि पतीजे कर दोगत कर दो है प्रावी करते प्रावी करते हैं झाल झाल पेकी तुम राय साब अमरनात कबूर विकी आज यतीम हो गया उसके सर से उसके बाप का साय उठके आज मेरा बाप मर गेर है साब लगता है तुमने घटिया शराब पीनी शुरू कर दिया इसलिए होश में नहीं हो तुम्हारा बाप तुम्हारे सामने खड़ा है यह आदमी जो मेरे सामने खड़ा है यह तो वो दौलत मंद इंसान है जिसने विकी को सिर्फ जंग दिया और बाजार में एक नचलने वाले खोटे सिक्के की तरह उठाकर फेंग दिया मगर उस खोटे सिक्के को अपने हाथों से परवरिश देने वाला सारी जिंदगी आपके हैं नौकरी करने वाला एक जमाने का आपका गरीब दोस्त मुंशी फूल चंद तलब मुंशी फूल चंद तलब अब इस दुनिया में नहीं रहा है क्या हाँ रहा है साब मैं तो आप से सिर्फ यह पूछनाय हो कि आपके पास मुंशी जी की परसों की वफादारी का सिला देने के लिए कि चंद मिंटों का वक्त है जो चल कर उनकी अर्थी को कांदा दे सके या आज भी आपके करोड़ों के प्रोजेक्टी मीटिंग चल रही है वह बात यह है कि इस वक्त यहां इलक्षिन की समझ के आप मजबूर है आपके कांदों पर इस वक्त दौलत का बोज़ है अर्थी उठाने के लिए आपके कांदे खाली नहीं है कोई बात मेरा है साब मैं कहीं से चार आदमी कट्रा कर लूँगा और अगर वो भी नहीं मिले तो अकेला उन्हें उठा लूँगा मुझी जीनी तो मुझे परसों अपनी गोद में उठा है तो क्या आज एक दिन में उन्हें अपने खालतों पर नहीं उठा सकता लेकिन जाने से पहले एक बात आपसे जरूर कह कर जाना चाहूंगा राह साब आज एक नहीं दो मौते हुई हैं मेरे लिए मेरा बाप मर गया और आपके लिए आपका बेटा रिष्टदारी की दुनिया में हम दोनों अकली हो गए हैं मौत तो वैसे एक दिन सबको आनी है आज मुझी जी को आई है मुझे भी आईगी आपको भी आईगी लेगन जिस दिन आपको आईगी उस दिन आपकी चिता को आग देनी के लिए आपका बेटा नहीं जाएगा क्योंकि मुझी जी की चिता को आख देने के बाद आपका वो हाग उस आग में चलकर हाख हो जाएगा पपो चाथ, तो फिर मीटिंग के कारवाई शुरू की जाए जेंटलमेन, प्लीज मुझे थोड़ी देर के लिए अकेला छोड़ती चीए सक्सिन सब मुझे जी के साथ थोड़ी रखेला रहना चाहता हूँ आये चले मुझे जी के लिए मुझे जी के लिए मुझे जी के लिए मुझे जी के लिए जी के लिए जी के लिए बेटी की शादी विखी के साथ हो जाए लेकिन इसमें मेरा क्या फायदा है अपने हार बेशने के चकर में मुझे अंदर करवा दिया था अब किसे पहांची पर चड़वाओगे अवे अडू तू जिंदगी भर कलाकार नहीं बन सकता है अब और दिमाज बिजली की तरह चलता है वो एव अब्डूल कसाई जो अपने बच्चे की खासर सारे हस्पिताल को आग लगाने जा रहा था सब डाक्टरों का कदल करने जा रहा था क्या वो अपने बच्चे की खातर हमारे छोटे सा काम नहीं कर सकता है सुनिए मुझे तो डल लग रहा है क्यों अपना बेटा असलम अभी तक स्कूल से आया नहीं और अब वो कभी आएगा भी नहीं क्या आपके बेटे को गुंडे उठा ले गए अरे अपतिल भाई मुझ कलाकार पर जोरजबाने का क्या फैदा मैं तो आपको पैगांब देने आया था जिनोंने आपके बेटे को अठवाया ना उन्होंने मुझे भी जान से मार डाले की दम की दिये उन्होंने कहा है कि अगर मैंने आप तक यह संदेश नहीं पहचाया तो मेरे टुकड़े करके कुट्टों को खिलवा देगे और क्या कहा उन्होंने और उन्होंने कहा है कि आपको अपने बेटे की जान के बतले में इस शहर की मश्यूर डांसर मीना का खुन करना होगा अगर मेरे बेटे को कुछ हो गया ना तो मैं उन्हारा भी खुन कर डालूगा तो मैं जिन्दा जाला डालूगा समझें आपको देखकर मुझे उस राजा की कहानी आता कि जिसे यह परतान था कि वो जिस चीज को छूलेगा वो सोने ही बन जाएगी जब से मैंने वोश समाला मुझे याद नहीं परता कि बिजनस के लावा भी आपने मुझे किसी बात के लिए बनाया हो बला यापने यह आदमी जो मेरे सामने खड़ा है यह तो वो दौलतमंद इंसान है जिसने विची को सिर्फ जन दिया और फिर बजार में एक ना चलने वाले खोटी सिक्की की तरह उठाकर भेंग दिया मैं पत्थर का था बेटा मदर तेरी जुदाई में इस पत्थर को बिक्रा दिया है मैं तूट चुका हूँ गए बच्चे तूट चुका हूँ ये दौलत वाले सरफ सोने चांदी की लाठी इस्तमाल करते हैं ऐसी लाठी को छूना भी इनकी शांग के खिलाब है बिटे नहीं मुनिशी जी ऐसा ना कशे मैं दौलत के नच्चे में अपने होश औहवास खो बैठा था अपने दोस्त को नवकर समझने वाला राय सहाब अमर्नात कपूरा आज मर गया मर किया मुझे माफ कर दीजी मुझे जी माफ कर दीजी आज एक महीं दो मौते हुई है मेरे लिए मेरा बात मर गया और आपके लिए आपका बेटा है रिशर Defense की दुन्या में हम दोनगे होगा है हाँ रड़ी आप में मुझे है वो सब दिया जिसे बाजार से खरीद के एक घर में सजाए जा सकता है अगर वो सूब कभी नहीं दिया जिसे एक दिल में सजाए जासकता है कर दो कर दो कर दो कि तुझे शराब पसंद है ना ले देख ले तारी जिन्दगी शराब से नफरत करने वाला तेरा ये बाप आज शराब में डूब गया कि अधियर्स विकी बाप से चेर्स नहीं करेगा चेर्स चेर्स आज पहली बाद मुझे ये ऐसास हुआ है कि मैं भी एक इंसान हूँ एक पाफ हूँ लोटा मेरे बेटे लोटा आज मुझे जी होते हैं तो तुझे वापस ले आते आज मैं अपनी सारी जायदात तारी दौलत उसको दे दूंगा जो मेरा बेटा विकी मुझे लोटा थे जो मुझे मेरे बेटे से कपूर साहाब कॉन है कपूर साथ हम आपको आपको के बेटे adhere से भी आएक से उल Anda कि आ कहता है जब तक डाइड़दी बेंचे कुझ य कि वापस नहीं हुआ edy ऐ हम हम उसे फुद लेने जाएंगे उसके पाऊँ पकड़कर उससे उसरे माफी तुम्हें सबूच एए न अंदर आओ आओ वह रहां सबूच देखो देख लेहां सबूच कहा है मेरा बच्चा मेरा बच्चा लाओ वरना तुम्हारा और नटवर्शा का भी वही आलोगा जो इसका हुआ है मेरा बच्चा कहा है मेरा बच्चा खारए है मेरा बच्चा फॉरन जायए उपना लाका 50 यह खोश्खवरी नटवर्शा को सुना अब नकपर शाह से खूब माल खेंचेंगे मेरा जी का खून हो गया है खून किसने किया खून यह तो मुझे नहीं मालूम लेकिन कुछ लोग बारबर किसी नट्रोल शाह का नाम ले रहे थे मिनाजी के कपड़े हैं अरे भाई विकिवाबो मेरी बात तो दूरो मेने किया क्या है अरुआ आप और आपूर लुटी बात प्रूर प्रूआ हुआ झालार में टे नट्राबोड़ा खूँए खूर जिदुए पर आप्रूस पर्भाद लुटी । । । । । । । । । विक्षी बाबू, नेने को मैंने नहीं मारा, उसे तो अब्दूल का साही ने मारा था, और गवर्दन सेट ने उसे पैदे भी दिये थे बारने के लिए, सच कह रहा हूं, और मेरा यकीन करो, विक्षी बाबू, विक्षी बाबू, आप यहां घजब हो गया, वो लोग तो आ आपके डेडी के बिसनस पार्टनर्स, डेडी, सचसेना साब आप अच्छी तरह जानते हैं कि राह साब अमरनात कपूर के साथ मेरा कोई रिश्टा नहीं रहा, विक्षी बाबू, खोन के रिश्टे आसानी से नहीं तूटते, आपकी एक एक सांस कपूर साब की देन है, ख कपूर साहब ये आखरी पेपर और लोगा वर्दन, सारे पेपर साइन हो गए, अब तुम मुझे मेरे बेटे से विला दो, मैं उसे एक बार अपने सीने से लगाने के लिए तोड़ रहा हूँ कपूर साहब एक बार नहीं, हजार बास सीने से लगाईए, लेकिन यहाँ नहीं, उपर जाकर उपर? बेगी क्या उपर है? तुमने मुझे अभी तक बताया क्यों नहीं है? अटो, अटो! कपूर साहब को इतनी जल्दी है उपर जाने की तो भाईयो देर किस बात की है? इन्हें इतना उपर पहुचा दो, ताकि दुबारा धर्ती पे वापस आकर यह न कह सके, कि हमने इन कागजात पर इंसे जबरदस्ती सिगनीचर करवाए थे. तो भाईयो! कबार जाने! कबार जाने! कर दो अधर जाने! इसकी वज़े से मेरी बेटियस बनाल बाुंस कई है! और जाने! कविकी! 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 कर चाप्र नाइस करिब कर दो पाराद। पाराद। आपकर जड़ें, न ही थान०ार, तर स्थारें और गड़ें क पार जात। अबे घखो, गाली कैसे स्थार्ट होगी? जबके इंजन यहां पड़ा हुआ है और आप थोड़ी देर में तुम्हारे नटबोल भी बहार निकल पड़ेंगे सच्छे ना साथ विकी बाबू यूही थोड़ा कहते है कि मुचे हो तो नटथुलाज जैसी अब बताईए इनके साथ क्या सुलूक के आजा ओई जो होना चाहिए ठीक है मार मार बेटी और इने को और मार अरे का मार कैसाब छीलो ना फाइलिस से पर्णे अरे का मार भारो पर्णे पर्णे उ सिसम्स मुचे भार्णे हाहा हाह हुत कि अच्छी मेरे बेटे मुझ कलाकार का भीड़ा गरा करने वाले कि इसमें सड़े हुए अंडे और संत्रे नहीं है इसमें गोलिया है और वो भी असले मैं एक एक को जान से मार डालूंगा नहीं इंस्पेक्टर है ऐसा मत करना यह लोग तो खुद अपनी मौत मरें क्यों अपनी वर्दी पर दाग लगाते हैं पिकी बाबू यह वर्दी भी तो आप ही की बिनाई हुई है आज मैं इसे आपके लिए कुर्बान कर दूँगा है कम हावलदार ले जो इन हरामजादों को अरे आप कहां चले सिर्ट जी अभी तो आपका हिसाब किताब मुझे झाले वर्दी तो आपके लिए यह भी तो आपका है रहाई है किताब कर दो आप है किताब की बादार ले किताब कि मुझे ऑट जीची का है झाल झाल आप तो जियेगा ना मेरे लिए ना सही तेरी बहू के लिए झाल झाल